संविधान की सीरीज़ में आपका पुनः एक बार स्वागत है मित्रों। आज का हमारा टॉपिक है कल्चरल राइट, सांस्कृतिक अधिकार, जो संविधान के पार्ट थर्ड के अनुच्छेद उनतीस और तीस में इंक्लूडेड है। तो देखिए हम इनको किन किन सब टॉपिक में कवर करते हैं। पहले हम समझेंगे कल्चरल राइट क्या है, फिर ये किनको अवेलेबल है और इन दोनों अनुच्छेद में क्या क्या मेन प्रोविजन है, और लास्ट में इससे रिलेटेड कुछ लीडिंग केस समझेंगे जिससे हमारा कंप्लीट कंसेप्ट कल्चरल राइट का क्लियर हो जाए। तो कल्चरल राइट क्या है? सांस्कृतिक अधिकार। सी हिंदुस्तान एक इतना डाइवर्सिफाइड कंट्री है जहाँ पे पंद्रह सौ से ज़्यादा लैंग्वेज बोली जाती है और हर पाँच किलोमीटर पे लैंग्वेज चेंज हो जाती है और अलग अलग कल्चर अलग अलग एरिया में है। आप कश्मीर से लेके कन्याकुमारी और चाहे अंडमान निकोबार तक जाके देखो, लेकिन सब ह्यूमन बीइंग है और सब इंडिया का अपना अपना पार्ट है और इंडिया को अपना पार्ट समझते हैं। और आचार्य चाणक्य का ये कहना है कि कोई लड़ाई में अगर हार जाता है और उसने हार नहीं मानी है तब तक वो हारता नहीं है। हार आदमी की जब होती है जब वो अपनी संस्कृति या कल्चर को छोड़ देता है। तो कल्चर को प्रोटेक्ट करने का राइट संविधान ने स्पेसिफिकली सभी को दिया हुआ है अनुच्छेद उनतीस से लेकर तीस के बीच में। और मेनली यह अधिकार किसको मिला हुआ है? यह अधिकार सिटीजन को मिला हुआ है, नागरिकों को मिला हुआ है। ये किसी भी पर्सन को मिला हुआ अधिकार नहीं है। मतलब कि अगर कोई विदेशी यहाँ आकर के आज की देश में अपनी कल्चर को फोर्सफुली अडॉप्ट करना शुरू करे और उसका प्रसार करे तो गवर्नमेंट उसको कंट्रोल कर सकती है। लेकिन जो भी सिटीजन है, जो भी भारत के नागरिक हैं, वो अपनी संस्कृति को, अपनी भाषा को और अपनी स्क्रिप्ट को प्रिजर्व करने का अधिकार रखते हैं। अभी हम देखेंगे कि इन दोनों के दोनों आर्टिकल्स में की प्रोविजंस क्या क्या है। तो आर्टिकल उनतीस को पहले देखते हैं। आर्टिकल उनतीस सिंपली जैसा हमने डिस्कस किया, ये बोलता है कि हिंदुस्तान या उसके पार्ट में कोई ऐसा सेक्शन ऑफ पीपल रहता है, कुछ ऐसे वर्ग के लोग रहते हैं जिनकी अपनी यूनिक स्क्रिप्ट है, भाषा है या संस्कृति है। मतलब लिखने का भी तरीका अगर लैंग्वेज का अलग है और लैंग्वेज अलग है और उनकी अपनी अलग संस्कृति है तो उनको उसको प्रोटेक्ट करने का अधिकार होगा। उन पे कोई भी स्टेट या कोई भी दूसरी कम्युनिटी अपनी कल्चर को, अपने अपनी मनमानी को थोप नहीं सकती है। तो स्पेशली ये आदिवासी लोग जो जंगल में रहते हैं और उनका अपना अलग लाइफ स्टाइल होता है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत ही यूजफुल आर्टिकल है। अदरवाइज क्या होगा, जैसा अंग्रेज़ों के आने के टाइम पे हमारी इतनी कल्चरें पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो गई और पूरा का पूरा वेस्टर्नाइजेशन हो गया, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये आर्टिकल बहुत ही यूजफुल है। इस आर्टिकल के सब क्लोज टू में ये दिया गया है कि कोई भी ऐसी इंस्टीट्यूशन है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जो स्टेट द्वारा पार्शली या फुल्ली फंडेड हो और चलाई जा रही हो, उसमें आप किसी भी नागरिक को उसके रिलीजन, रेस, कास्ट या लैंग्वेज या किसी एक पे के बेसिस पे उसको एडमिशन के लिए मना नहीं कर सकते। मतलब ये हुआ सिंपली कि गवर्नमेंट एडेड जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं उसमें किसी के भी एडमिशन के लिए धर्म, जाति, वंश या भाषा या इनमें से किसी के आधार पर भेदभाव करके उनको प्रवेश से वंचित नहीं किया जा सकता। दूसरा आर्टिकल थर्टी है। आर्टिकल थर्टी Minority को या अल्पसंख्यक को उनके लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को एस्टेब्लिश करने का और उनको एडमिनिस्ट्रेशन करने का राइट देता है। ये बोलता है कि जितनी भी Minority कम्युनिटी है उनको अपनी रिलीजन या लैंग्वेज के बेस पे, ध्यान देने वाली बात है, रिलीजन या लैंग्वेज के आधार पे उसको प्रोपोगेट करने के लिए या चलाने के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को एस्टेब्लिश करने का अपनी चॉइस की और उसको एडमिनिस्ट्रेटर करने का राइट होगा। अब यहाँ आप सोच रहे होंगे यहाँ पे Minority वर्ड यूज हुआ है तो फिर क्या Minority सिर्फ अपना Minority अपना एजुकेशनल इंस्टीट्यूट खोल सकती है और मेजोरिटी जो बहुसंख्यक जातियां हैं, धर्म है, वो अपना एजुकेशनल इंस्टीट्यूट नहीं खोल सकते? तो यहाँ पे उनको मना नहीं किया गया है, वो भी खोल सकते हैं, बट स्पेसिफिकली Minority भी खोलें, एक्सप्रेसली उस राइट को यहाँ पे दिया गया है। तो ये यहाँ समझने वाली बात है। दूसरी इसमें एक और यहाँ पे प्रोटेक्शन दी गई है Minority कम्युनिटी को कि अगर कोई Minority कम्युनिटी का इंस्टीट्यूट है और गवर्नमेंट को उसको एक्वायर करने की ज़रूरत पड़ती है पब्लिक इंटरेस्ट के लिए, तो वो उसको एक्वायर करने से पहले जो भी उसका प्रॉपर कंपनसेशन है लॉ के अनुसार वो उसको इंश्योर करेगी और उसको देगी, तभी उसका अधिग्रहण करेगी। तो आप बोलेंगे ये तो पहले से ही राइट सबको दिया हुआ है कि गवर्नमेंट जब भी किसी की पर्सनल प्रॉपर्टी को लेगी तो उसको कंपनसेशन देगी। यस, पर यहाँ पे स्पेशली प्रोटेक्शन दिया गया है कि इसका ड्यू कंसिडरेशन दिया जाए कि जब कोई रिलीजियस इंस्टीट्यूशन को Minority के लिया जाता है तो उसकी ड्यू केयर करके उसका कंपनसेशन लॉ के हिसाब से दिया जाए। तीसरी एक यूनिक बात और है आर्टिकल थर्टी में सब क्लॉज थ्री में कि स्टेट जब एड देगा या फंड देगा, ग्रांट देगा, तो वो Minority इंस्टीट्यूट्स को जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट दे रही हैं और आर्टिकल थर्टी के अंडर में एस्टेब्लिश हुई है, उनको फंड ग्रांट करने में कोई भी डिफरेंस नहीं बरतेगा, कोई भी पार्शियलिटी नहीं बरतेगा। अब इसका मतलब ये है कि ऊपर हमने ये बात कर दी है कि रिलीजियस इंस्टीट्यूट जो जो गवर्नमेंट एडेड इंस्टीट्यूट होंगी उस पर रिलीजियस एजुकेशन नहीं होगी। ये चीज़ हमने Article उनतीस में बोली हुई है, सॉरी Article अट्ठाईस में बोली हुई है। अब चूंकि यहाँ पे Minority को प्रोटेक्ट किया जा रहा है तो यहाँ पे स्पेशल क्लोज लाया गया है कि गवर्नमेंट इनको भी एड देगी और इनको एड देने में कोई डिफरेंस नहीं करेगी इस बेस पे कि वो रिलीजियस बेस्ड एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है। अब आपको समझ में आया होगा कि गवर्नमेंट एडेड इंस्टीट्यूट जनरली वहाँ पे एजुकेशन में रिलीजियस पढ़ाई नहीं होती, पर जो Minority कम्युनिटी है, Minority कम्युनिटी मतलब आप एग्जांपल ले सकते हैं जैसे मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, दूसरी मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, चूँकि वो Minority कैटेगरी में आती हैं तो वहाँ पे स्टेट एडेड भी होती है और मदरसों को स्टेट ग्रांट भी मिलती है, और वहाँ पे Article अट्ठाईस का वो रेस्ट्रिक्शन भी नहीं है, क्योंकि वो गवर्नमेंट उनको पब्लिक एड दे रही है तो वहाँ पे रिलीजियस एजुकेशन नहीं हो सकती। तो ये था की प्रोविजन Article thirty का। अब इसका और जो इवोल्व किया है सुप्रीम कोर्ट वगैरह ने डिफरेंट केसेस में, जब डिफरेंट प्रॉब्लम आई उनके सामने तो उन्होंने किस तरह से उसको और ब्रॉडर क्लैरिफाई किया है। हमने चार यहाँ पे केसला मेन लिए हैं Cultural Rights से रिलेटेड, जिसको हम क्विकली अभी समझते हैं। State of Madras versus Champakam Dorairajan के केस में इशू था कि इसमें एक ब्राह्मण को सिर्फ उसकी जाति के आधार पे एडमिशन के लिए डिनाई कर दिया गया। तो कोर्ट ने बोला कि आप किस सिर्फ ब्राह्मण होने की वजह से किसी को एडमिशन के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में डिनाई नहीं कर सकते हैं। दूसरा इसमें केस था A P Christian Medical Education Society बनाम State of Andhra Pradesh A I R nineteen eighteen sixteen. अब इसमें इंग्लिश मीडियम पेरेंट ने सॉरी इसमें ये जो मेडिकल एजुकेशन का सोसाइटी था वो Minority के राइट मांग रही थी, लेकिन वो कॉमर्शियल पर्पज के लिए चल रही थी। उन्होंने क्या है, हॉस्पिटल भी साथ में खोला हुआ है। तो ये मैटर जब कोर्ट में गया, कोर्ट ने बोला कि जो भी Minority के राइट्स हैं वो सिर्फ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को हैं, अगर वो कॉमर्शियल पर्पज कर रही हैं तो ये राइट्स उनको नहीं मिलेंगे। तीसरा केस है इसमें Missus Y Tekamma versus Union of India A I R nineteen eighty seven. अभी इसमें यह बोला गया है कि किसी भी Minority इंस्टीट्यूट में भी अगर आप अगर आप किसी टीचर को सस्पेंड करते हो या डिसमिस करते हो तो आपको एजुकेशनल ऑफिसर जो होता है उस स्टेट का, उसको कम्युनिकेट करना है और उसकी परमिशन लेकर ही आप उसको डिसमिस या सस्पेंड कर सकते हो। लास्ट केस है इसमें English medium students parent association versus State of Karnataka A I R nineteen ninety four. इसमें इंग्लिश मीडियम पेरेंट्स स्टूडेंट्स के पेरेंट्स ने कंप्लेंट की थी कि उनके बच्चों को स्टेट की जो लोकल लैंग्वेज है वो ज़बरदस्ती पढ़ाई जा रही है और वो नहीं पढ़ाई जानी चाहिए।
वो, वो उनके राइट के खिलाफ हो रही है, कल्चरल राइट के। तो कोर्ट ने इसको इवेल्युएट किया और बोला कि स्टेट अपनी लोकल लैंग्वेज को बच्चों को पढ़ने के लिए मैंडेट कर सकता है और ये कल्चरल राइट के अगेंस्ट नहीं है। तो मुझे उम्मीद है इन चार केसेस से आपको और क्लैरिटी हुई होगी। तो हमने शॉर्टली इसमें कल्चरल राइट कवर कर लिए, किसको अवेलेबल हैं और Article उनतीस और तीस में क्या प्रोविजंस है वो भी देख लिए और इससे रिलेटेड लीडिंग केस भी देख लिए। मुझे उम्मीद है आपको कल्चरल राइट का ये फंडामेंटल राइट समझ में आया होगा। Thank you for watching this video till end. अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, I will be happy to reply. If you अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आप इसको लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए। Thank you very much again.